नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकार आपके द्वार के शिविर में आवेदन के दिन ही निष्पादन करे, मुख्य सचिव। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत लगने वाले शिविरों में आवेदन के दिन ही उसे निष्पादन करने का निर्देश मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने राज्य के सभी उपायुक्तों को दिया है। जिन आवेदनों का निष्पादन शिविर में संभव नहीं है, उनका निष्पादन आवेदन मिलने से सात दिनों के अंदर प्राथमिकता के आधार पर करें। कार्यक्रम में प्राप्त सभी आवेदनों का निष्पादन उनतीस दिसंबर से पहले करें। मुख्य सचिव ने बीते 6 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस पर शुरू होने जा रहे सरकार आपके द्वार के तीसरे चरण के आयोजन की उच्च स्तरीय समीक्षा की थी। समीक्षा के आधार पर निर्देश जारी कर दिए गए हैं। बता दें, Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर 15 नवंबर को मुख्यमंत्री आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। उनतीस दिसंबर तक चलने वाले इस कार्यक्रम के तहत सभी जिलों में शिविर लगाए जाएंगे। Jharkhand हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा, साइबर फ्रॉड के शिकार लोगों को रकम लौटाने के लिए फंड बनाएंगे। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा है कि साइबर फ्रॉड के शिकार हुए लोगों को तत्कालीन राहत किस प्रकार दी जा सकती है। क्या सरकार ठगी के शिकार लोगों की रकम की वापसी के लिए फंड बनाने का विचार रखती है। जस्टिस एस चंद्रशेखर की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने Jharkhand में साइबर फ्रॉड की घटनाओं पर स्वतः संज्ञान लेते हुए शुक्रवार को सुनवाई की गई। इस दौरान सीआईडी के महानिदेशक अनुराग गुप्ता कोर्ट में समक्ष हाजिर हुए। उन्होंने Jharkhand में साइबर क्राइम की जांच प्रणाली, साइबर सेल सहित साइबर फ्रॉड रोकने के लिए की जा रही कार्रवाई के बारे में कोर्ट को जानकारी दी है। मामले में महाधिवक्ता राजीव रंजन ने कोर्ट को बताया है कि राज्य सरकार साइबर क्राइम की घटनाओं को लेकर चिंतित है। गुजरात में साइबर क्राइम के शिकार लोगों के पैसे वापस करने को लेकर एक मॉडल तैयार किया गया, लेकिन उसमें कई कानूनी अड़चने हैं। साहेबगंज एसपी को ईडी ने जारी किया समन। Jharkhand के साहेबगंज एसपी नौशाद आलम को ईडी के द्वारा पूछताछ के लिए समन जारी किया गया है। ईडी के गवाहों को धमकाने के मामले में नौशाद आलम से पूछताछ की गई। विजय हंसदा मामले में साहेबगंज एसपी की भूमिका संदिग्ध पाई गई है। ईडी ने समन जारी कर नौशाद आलम को 22 नवंबर को ईडी के जोनल कार्यालय बुलाया है। साहेबगंज एसपी नौशाद आलम को ईडी के जोनल कार्यालय में 22 नवंबर को दिन के 11 बजे पूछताछ के लिए बुलाया गया। Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार से ईडी के कुछ गवाहों को धमकियां दी गई थी। इसी मामले में नौशाद आलम से पूछताछ की जाएगी। दीपावली पर Jharkhand मौसम अपडेट। Jharkhand में अभी मौसम का मिजाज शुष्क है और आने वाले दिनों अगले पाँच से सात दिनों में भी मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। मौसम विभाग की माने तो 11 नवंबर को मौसम साफ रहेगा। वहीं 12 नवंबर दीपावली से आंशिक बादल छा सकते हैं। इससे न्यूनतम तापमान में हल्की बढ़ोतरी होगी। इस दौरान अधिकतम तापमान 27 से 33 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है और न्यूनतम तापमान 15 से 19 डिग्री के बीच रह सकता है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। 11 नवंबर को आसमान साफ रहेगा व मौसम शुष्क रह सकता है। वहीं 12, 13, 14, 15 व 16 नवंबर को आंशिक बादल छाए रह सकते हैं और मौसम शुष्क रहने का पूर्वानुमान है। Jharkhand में एक रुपये किलो चना दाल। Jharkhand में एक रुपये किलो चना दाल मिलेगी। Jharkhand कैबिनेट की मीटिंग में ही इसकी घोषणा की गई थी। अब इस बारे में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव का बयान सामने आया है। मंत्री ने बताया है कि इसकी शुरुआत Jharkhand स्थापना दिवस यानी 15 नवंबर से होगी। हालांकि सभी को इसका लाभ नहीं मिलेगा। Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल लाभुकों को ही इसका लाभ मिलेगा। ऐसे में सरकार की इस स्कीम से राज्य के पैंसठ लाख राशन कार्डधारी लाभान्वित होंगे। मंत्री रामेश्वर उरांव ने बताया है कि 15 नवंबर से लाभुकों को प्रति माह एक रुपये किलो दाल दी जाएगी। इसके लिए बजट में 500 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। विधानसभा स्थापना दिवस के दिन आएंगे कई नामचीन कलाकार। विधानसभा के तेईसवें स्थापना दिवस समारोह की तैयारी चल रही है। तेईस नवंबर को सांस्कृतिक कार्यक्रमों की धूम होगी। शाम छह बजे से सांस्कृतिक कार्यक्रम शुरू होंगे। सांस्कृतिक कार्यक्रमों की शोभा बढ़ाने राष्ट्रीय स्तर के नामचीन कलाकार पहुंच रहे हैं। बता दें, प्रसिद्ध पार्श्व गायक जावेद अली अपने गीतों से लोगों को झुमाएंगे। वह सांस्कृतिक कार्यक्रम के आकर्षण का केंद्र होंगे। सांस्कृतिक कार्यक्रम की अगली कड़ी में दर्शक कुमार सत्यम के गजलों का लुत्फ उठाएंगे। गीत संगीत से सजे महफिल को गुदगुदाने हास्य कलाकार रविंद्र जॉनी भी पहुंचेंगे। बता दें, विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह 22 नवंबर को मनाया जाएगा। इस दिन चयनित उत्कृष्ट विधायक को सम्मानित भी किया जाएगा। एसीबी ने होमगार्ड के दो जवानों को घूस लेते किया अरेस्ट। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी हजारीबाग की टीम ने शुक्रवार को चतरा से होमगार्ड के दो जवानों को ड्यूटी देने के एवज में रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी के टीम ने तीन हजार रुपये घूस देते दोनों होमगार्ड के जवानों को अरेस्ट किया है। पीड़ित होमगार्ड के जवान ने घूस मांगने की शिकायत एसीबी से की थी। जांच में मामला सही पाया गया था। इसके बाद कार्रवाई की गई। एसपी आरिफ इकराम ने जानकारी दी है कि प्रमोद कुमार से आरोपी अनुज प्रधान ने ड्यूटी कमान देने के लिए तीन हजार रुपये रिश्वत की मांग की थी।
पीएम मोदी के खूंटी दौरे को लेकर डीसी ने तैयारियों का लिया जायजा। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के गांव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन की तैयारियों का जायजा लेने के लिए शुक्रवार को खूंटी के उपायुक्त लोकेश मिश्रा उलिहातू पहुंचे। वहां उन्होंने तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने अधिकारियों को समय पर कार्य पूरा करने का निर्देश दिया। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री के प्रस्तावित कार्यक्रम की रूपरेखा पर अधिकारियों से चर्चा की। उलिहातू को सजाने और प्रधानमंत्री के लिए सभी प्रकार के प्रबंध करने का निर्देश दिया। उपायुक्त ने समाहरणालय सभागार में अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में उपायुक्त ने तैयारियों को लेकर अधिकारियों के साथ विचार विमर्श भी किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि सभी अधिकारी और पुलिस पदाधिकारी समन्वय बनाकर कार्य करें। सभी अधिकारी और कर्मियों को अपने आईडी कार्ड के साथ अपने प्रतिनियुक्त स्थल पर कार्य करने के लिए कहा गया है। गेंदा फूल से बदली महिला किसानों की जिंदगी। Jharkhand के खूंटी जिले के तोरपा में 300 महिला किसानों ने गेंदा फूल की खेती की है। तोरपा प्रखंड के किसान धान, मकई, मड़ुआ जैसी परंपरागत खेती के साथ साथ गेंदा फूल की खेती कर अतिरिक्त आय अर्जित कर रही हैं। Jharkhand state livelihood promotion society एवं स्वयंसेवी संस्था प्रदान के सहयोग से बरकुली, उड़ीकेल, दियाकेल, अम्मा मरचा, डोडमा आदि पंचायतों के दो दर्जन से ज़्यादा गांवों में व्यावसायिक रूप से गेंदा फूल की खेती की जा रही है। खेतों में रंग बिरंगे फूलों की सुंदरता और उसकी खुशबू हर किसी का ध्यान खींच रही है। गेंदा फूल की खेती से महिला किसानों की आय भी बढ़ रही है। दीपावली व छठ में बिक्री को लेकर गेंदा के फूल तैयार हैं। इससे किसानों को भी अच्छी आमदनी की आशा है। भाकपा माओवादी को बड़ा झटका, तीन गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम पुलिस व सुरक्षा बलों को कोल्हान वन रिजर्व वन क्षेत्र अंतर्गत टोटो में नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है। जिला पुलिस व सुरक्षा बलों ने न केवल तीन नक्सलियों को गिरफ्तार किया, बल्कि सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए मौत के सामान भी बरामद किए हैं। इनमें लोहे की पाइप, तार, मशीन आदि शामिल है। पुलिस को गिरफ्तार नक्सलियों की निशानदेही पर बरामद सामानों को ट्रक पर लाद कर लाना पड़ा था। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर को गुप्त सूचना मिली थी कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय सदस्य डेबाय पूर्ति उर्फ लेगेसे पूर्ति 28 वर्षीय, जुरिया बहांदा उर्फ माटा बहांदा 28 वर्षीय व लेबिया पोईपाई 21 वर्षीय रेंगड़ा गांव स्थित अपने घर आए हुए हैं। तीनों कई माओवादी घटनाओं में शामिल रहे थे। तेईसवीं Jharkhand राज्य ताइक्वांडो प्रतियोगिता में सात पदक। तेईसवीं Jharkhand राज्य ताइक्वांडो प्रतियोगिता का समापन देवघर स्थित स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स कुमैठा में हुई, जिसमें जिले के खिलाड़ी को एक स्वर्ण, तीन सिल्वर एवं तीन कांस्य पदक प्राप्त हुई है। स्वर्ण पदक plus two high school Karra के आशीषन होरो को प्राप्त हुई है। धन्यवाद।